हाय there, जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि जो ब्रेक टाइम है, सेशन का ब्रेक है या एग्ज़ाम के बीच में ब्रेक है, उसको कैसे यूज़ करना है। तो बहुत सारे क्वेश्चन बच्चे पूछ रहे थे आज सुबह क्लास में, तो मुझे लगा कि एक छोटा सा वीडियो बना देता हूं ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं। आपका एग्ज़ाम है, आप वहां जा रहे हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें पहले से पता होनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं ब्रेक के टाइम से कि कैसे यूज़ करेंगे आप अपने ब्रेक के टाइम को, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि ब्रेक कब कब होगा, एग्जाम का क्या टाइम रहेगा, क्या है, पहले आप देख लो। देखो जो शिफ्ट वन है, फर्स्ट ए में है, आपका एग्जाम टेन ओ क्लॉक से स्टार्ट है, ठीक है। मैं साइंस का एक एग्जाम्पल लेकर चल रहा हूँ। मान लो साइंस वाले बच्चों की अगर बात करें जो एग्जाम देने जा रहे हैं, ठीक है, तो जब आप वहाँ एग्जाम देने जाएंगे तो मान लीजिए आपका दस बजे पेपर है, तो दस से ग्यारह बजे तक आपका एक घंटे का केमिस्ट्री का पेपर हो गया, है ना। नाइन थर्टी आपको पहुँचना चाहिए, ठीक है। टेन ओ क्लॉक अगर पेपर है तो नाइन थर्टी वहाँ पे पहुँच जाइए। फिर आपका सिक्सटी मिनट्स के पेपर के बाद इलेवन ओ क्लॉक दूसरा पेपर हो जाएगा ट्वेल्व फिफ्टीन तक, ठीक है। इसके बाद आपको मिलेगा सेवेंटी फाइव मिनट्स का ब्रेक, काफ़ी बड़ा ब्रेक है सेवेंटी फाइव मिनट्स का, वन आवर फिफ्टीन मिनट्स। यहाँ पर आपको जो ये जो ब्रेक मिल रहा है, ये ध्यान रखना, ये शिफ्ट ब्रेक है, यानी कि नेक्स्ट एग्जाम के लिए ब्रेक है। ये सेशन ब्रेक और शिफ्ट ब्रेक दो तरह के ब्रेक हैं, अभी मैं क्लियर करूंगा क्या है ये, ठीक है। तो फिर आपकी शिफ्ट वन बी स्टार्ट होगी, जिसमें आपका ट्वेल्व फिफ्टीन पी एम से और वन पी एम तक एक एग्जाम हो गया आपका बायोलॉजी का। इस तरीके से आपके ये तीन पेपर यहाँ पे हो जाएंगे, ठीक है, सॉरी दो पेपर हो जाएंगे ब्रेक के साथ। सेवेंटी फाइव मिनट्स का ये ब्रेक है बीच में, शिफ्ट ब्रेक। पहला पेपर है सिक्सटी मिनट का और दूसरा पेपर है फिर यहाँ पर फोर्टी फाइव मिनट्स का, ठीक है। तो ये ब्रेक जो बीच में आपको मिल रहा है इलेवन ओ क्लॉक से लेके ट्वेल्व फिफ्टीन तक का, ये आपका शिफ्ट ब्रेक है, यानी कि दो पेपर के बीच में जो ब्रेक है। यहाँ पे फिर आपको एक सेशन ब्रेक दिखाई दे रहा है जो कि वन ट्वेंटी मिनट्स का, यानी कि दो घंटे का है। तो ये किस लिए दिया जा रहा है? ये इसलिए दिया जा रहा है कि आपका अब नेक्स्ट सेशन यानी कि बाकी के जो दो एग्जाम है वो होंगे, उनके लिए दिया जा रहा है। प्लस इसके पीछे देने का एक रीजन ये भी है कि कई बच्चों के दो एग्जाम एक सेंटर पर हैं और फिर बाकी के दो एग्जाम किसी दूसरे सेंटर पर हैं। तो हो सकता है कि आपका भी ऐसा हो कि दो पेपर आपको एक सेंटर पे देने हैं और फिर आपको दो पेपर किसी दूसरे सेंटर पे जाके देने हैं। तो ये दो घंटे का टाइम इसीलिए दिया गया है कि आप ट्रेवल कर सके। अगर आपका सेम सेशन मतलब सेम सेंटर है दूसरे एग्जाम्स के लिए भी, तो वहां पे आपको ये देख लेना है इस तरीके से फिर ये आपका तीन बजे से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, ठीक है। तो या तो आप ट्रेवल करेंगे और दूसरी जगह जाएंगे, अगर आप ट्रेवल नहीं कर रहे तो वहाँ पर कोई ना कोई अरेंजमेंट होगा, ठीक है। ये ज़रूर आप मेक श्योर कर लेना, अथॉरिटीज से वहाँ पे पूछ लेना कि बाहर जाना अलाउड है या नहीं। बिना पूछे बाहर मत जाना, गेस वर्क पे काम मत करना। हो सकता है उन्होंने कुछ इंटरनल अरेंजमेंट करे हुए हों, कैंटीन का अरेंजमेंट हो स्कूल के प्रमाइसिस के अंदर ही, बाहर जाना अलाउड ही ना हो, तो पूछ के जाना उस दो घंटे के लिए। देखिए जो शिफ्ट ब्रेक है उसमें तो मुझे जहां तक लग रहा है कि वो बाहर नहीं जाने देंगे, ठीक है, बाहर नहीं जाने देंगे आपको जो शिफ्ट ब्रेक है 75 मिनट्स का। अच्छा, जो दूसरा तीसरा एग्जाम होगा आपका वो तीन बजे से लेकर और थ्री फोर्टी फाइव तक होगा। And then you'll have again the shift break जो आपको जैसे वहां पर था 75 मिनट्स का, यहाँ पर भी है। और फिर आपका जो लास्ट एग्जाम होगा वो फाइव ओ क्लॉक से सिक्स ओ क्लॉक तक होगा। तो पूरा आपका टेन ओ क्लॉक से लेकर और सिक्स ओ क्लॉक तक का ये एग्जाम का टाइम है। नाइन थर्टी आपको पहुंच जाना है, ध्यान रखना, बल्कि और दस मिनट पहले ही पहुंच जाएंगे और सिक्स ओ क्लॉक आप फ्री होंगे, ठीक है। I hope आप अंडरस्टूड कर गए हैं कि कैसे सेशन ब्रेक और शिफ्ट ब्रेक में क्या करना है आपको। शिफ्ट ब्रेक में मुझे नहीं लगता कि वो आपको बाहर जाने देंगे, आपको अंदर ही रहना होगा, ठीक है। बाकी आप पूछ लेना। दूसरा भाई छोटी मोटी चीज़ों का ध्यान रखिए, वेल ड्रेस जाइए, कुछ उल्टे सीधे ज़्यादा कपड़े मत पहनिएगा। एक बच्चा आज सुबह पूछा था, सर हम हम कड़े पहन के जा सकते हैं क्या? नहीं भाई, आप लड़की हैं तो ठीक है, एक कड़ा कुछ पहन सकते हैं। और ये नहीं कि कोई यहाँ तक की चूड़ियाँ पहन के चला जाए और वहाँ जाके कहे मेरे हाथों में नो नो चूड़ियाँ हैं, तो ये अच्छा नहीं लगेगा। सिंपल से कपड़े पहन के जाइए, अपने साथ अपनी स्टेशनरी लेकर जाइए, ठीक है। मोबाइल फ़ोन अलाउड नहीं होगा तो या तो आप गार्जियंस के साथ जाइए जो बाहर आपका मोबाइल फ़ोन पकड़ ले। हाँ, पानी मैं ज़रूर कहूँगा कि हो सके तो अपनी बॉटल ले जाइए, क्योंकि कई जगह सेंटर ऐसा होता है वहाँ पानी पीने का हो सकता है अच्छा अरेंजमेंट ना हो या वो आपको नुकसान दे जाए, तो पानी की दो तीन बॉटल्स आप ले जा सकते हैं, है ना, पानी आपको ले जाने दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप करेंगे, ठीक है। मैं बार बार फिर से आपको बता दूं, बाहर जाने के लिए स्पेशली अच्छे से कंफर्म कर लेना कि भाई बाहर जाना अलाउड है या नहीं, ठीक है। सेशन ब्रेक जो है उसमें शायद बाहर जाना अलाउड होगा, क्योंकि वो बहुत बड़ा ब्रेक है, दो घंटे का ब्रेक है। तो या तो कुछ बच्चे ट्रेवल करेंगे क्योंकि उनका सेंटर ही दूसरी जगह होगा, या फिर अगर नहीं ट्रेवल करेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली आपको बाहर जाना अलाउड होगा, लेकिन बिना पूछे मत जाइएगा, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात जो मेरे सामने आई थी वो रोल नंबर को लेकर आई थी कि सर रोल नंबर के कितने प्रिंट लेकर जाएं। तो भाई देखो, एग्जाम दो शिफ्ट में है, ठीक है, तो डेफिनेटली दो कॉपीज तो लेके ही जाना, बल्कि तीन ले जाना, एक एक्स्ट्रा ले जाना, एक एक्स्ट्रा अपने बैग में या अपने गार्जियंस के पास छोड़ देना।
दूसरी चीज, कुछ बच्चे पूछ रहे थे जी कलर वाली लेकर जाएं या ब्लैक एंड व्हाइट लेके जाएं। तो देखो, मैंने जब इंस्ट्रक्शंस हमने देखे तो वहां लिखा हुआ है कि फोटो बहुत क्लियर होनी चाहिए। तो ब्लैक एंड व्हाइट में ये देख लेना कि भाई आपका चेहरा पहचान में आ रहा है या नहीं। अगर नहीं आ रहा तो प्लीज कलर प्रिंट निकलवा लेना, ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंट मत लेकर जाना, ठीक है। कोई बात नहीं, थोड़े से आपके 20-25 रुपए लग जाएंगे कलर प्रिंट में, लेकिन 2 या 3 प्रिंट आप निकलवा के जाना, ठीक है। तीसरी चीज जो मैं बोल रहा था वो है आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो आपको मिला है, उस पर प्लीज फोटो वही पेस्ट करना जो आपने अपने रोल नंबर के लिए पेस्ट करी है, जो आपने अपने रोल नंबर के लिए सेंड करी होगी ना फॉर्म भरते टाइम, सेम फोटो पेस्ट करना डिक्लेरेशन फॉर्म पे, और अपने लेफ्ट थंब का इंप्रेशन आपको उस पर लगाना है। साइन मत करना, क्योंकि साइन इन्विजिलेटर जो है वो आपसे अपने सामने करवाएगा, ठीक है। और जितना आपने जो भी डिक्लेरेशन फॉर्म्स आपके पास आए हैं, एक या दो, उतनी ही फोटोग्राफ्स प्लीज अपने पास कैरी भी कर लेना। दो, दो तीन फोटोग्राफ्स एक्स्ट्रा कैरी करनी चाहिए। अपनी एक आईडी जरूर कैरी करना साथ में, ठीक है। और मैं बार बार बता रहा हूं फिर से, सिग्नेचर नहीं करने हैं डिक्लेरेशन फॉर्म पे, वो वहीं जाकर करने हैं। साइन मत कर देना, नहीं तो सब गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। और हो सके तो डिक्लेरेशन फॉर्म की एक दो फोटोकॉपी एक्स्ट्रा ले जाना या पहले प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, ताकि कुछ गलती हो तो वो उसी पर हो, एक्चुअल फॉर्म पर ना हो, ठीक है। और बाकी जब आपका ब्रेक हो तो प्लीज़ ये मत करना कि पेपर डिस्कस करने लग गए कि तूने कितने किए, मैंने इतना किया, उसका क्या आंसर था, इसका क्या आंसर था। ये आपके लिए नेगेटिव हो सकता है, क्योंकि आपको तुरंत नेक्स्ट पेपर देना है आफ्टर 1 आवर, जो ना 75 मिनट्स के ब्रेक के बाद। तो ऐसा ना हो कि आप थोड़े से डिमोटिवेटेड हो जाएं, पता लगे कि अरे उसका आंसर ये था। और कई बार ऐसा होगा कि जो बता रहा होगा सामने वाला उसका आंसर गलत निकलेगा, आपको घर आके पता लगेगा कि आप ही का आंसर सही था, ठीक है ना। तो ऐसी कोई भी फालतू की बात किसी से नहीं करनी है, ठीक है। ना ही नेक्स्ट पेपर के बारे में ये बात करनी है। कोई आपसे कोई भी बोल देगा कि ये पॉइंट ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में जरूर आएगा, और पता लगा आप वो पॉइंट पढ़ के नहीं आए हो, तो आप खामा खाई पहले ही डिमोरलाइज हो जाओगे, डिमोटिवेट हो जाओगे। इसलिए शांत रहना, किसी से कुछ बात करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि शेड्यूल ऑलरेडी बहुत हैक्टिक है। कोशिश करना कि आप आंख बंद करके थोड़ा हेड डाउन कर लें, थोड़ा रेस्ट कर लें, जो पढ़ रखा है उसी को रिकॉल कर लें, ज़्यादा किसी से बात ना करें, ज़्यादा बेटर रहेगा। एनर्जी बचा कर रखनी है हमें अपने नेक्स्ट पेपर के लिए, ठीक है। और जब लॉन्ग ब्रेक आपको मिल रहा है 2 घंटे का, उसमें भी आप प्लीज़ कोशिश करना कि आप लोगों से कॉन्टैक्ट अवॉइड करें, ज़्यादा बातचीत ना करें, ठीक है। चांस मिल जाए रिवीजन करने का, बाहर जाना अलाउड हो जाए तो थोड़ा रिवीजन कर लेना, लेकिन थोड़ा चिल भी मारना है ना, थोड़ा रिलैक्स रेस्ट कर लेना, ठीक है।
खाने पीने को लेकर भी मैं कहूँगा कि कुछ भी ऐसा ना खाएं जो कि पेट में गैस बना दे या आपको लिथार्जिक बनाए। थोड़ा हेल्दी फूड खाओ दो तीन दिन, ठीक है। थोड़े फ्रूट्स ज़्यादा कंज्यूम करो, मैदा कम खाओ यार, चीनी कम खाओ क्योंकि वो आलसी बनाती है, स्पेशली एग्जाम वाले दिन। और नींद भरपूर लेकर जाना, ठीक है, अच्छे से सोना है ताकि एग्जाम वाले दिन हम पूरा एनर्जेटिक और फ्रेश फील करें। तो अभी से दो तीन दिन अपना डाइट जो है ना, आप थोड़ा हेल्दी फूड खाइए, थोड़ा तला हुआ, मीठा, मैदा, ये तीन चीज़ें आप अवॉइड करो। हेल्दी फूड खाओ, नॉर्मल खाना खाओ, घर का लाइट फूड खाओ, ठीक है। और एग्ज़ाम के लिए भी कुछ ना कुछ डेफिनेटली कैरी करके लेके जाना। हुँ? कुछ फ्रूट्स आप लेके जा सकते हो या स्प्राउट्स आप लेके जा सकते हो, आपकी मदर आपके लिए स्प्राउट्स बना सकती हैं, है ना, उसको मसालेदार थोड़ा सा प्याज टमाटर वाला स्प्राउट्स अच्छे से आप लेके जा सकते हो, आप बनानाज लेके जा सकते हो, मैंगो लेके जा सकते हो, पानी अच्छे से लेकर जाना, ठीक है, because a healthy you know mind resides in a healthy body, तो इसलिए थोड़ा बॉडी का भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सब बातें आप ध्यान रखो, एग्जाम आपका बहुत अच्छा जाएगा, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, डोंट वरी अबाउट इट, बहुत अच्छी तैयारी आप लोगों ने की है, ठीक है। So best of luck, take care, see ya.